आज का मौसम हलक हलकी बारिस के साथ और यह हमारे गाओं का रास्ता है ब्रिच पे जाने का तो अभी साम का टाइम हैं लगबा के बच चुके हैं साथ और हमें हमारे गाओं के ब्रिच पे जो कि महनगां से दूले आओ करता है और अभी कहा है कि यह हमारी माचक नदी है जो कि मैंने आप फो खेट में दिखाई थी यह हमारे गाओं को भी टच करती है तो अभी तो इसमें पानी है नहीं और जिसें बिरिच पे आये तो बारीज थोड़ी सी तेज हो गई आज क्या है कि इस बार बारिस भी बड़े मजे ले रही है हलके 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 हलका पानी आ रहा है बिल्कुल बारिस इस बार बिल्कुल भी मतलब गुस्से में नहीं है क्योंकि पूरा गुस्सा तो उसमें गुजरात के ओपर निकाल लिया विचारे के ओपर तो अभी MPK सभ कि यह बारिस नहीं होती है, तो वह किसान सहब नहीं कर आँए, और यह हमारा ब्रिज गाउं का, अभी इसमें रेलिंग लगी हुई है, लेकिन यह रेलिंग निकल जाना चाहिए, क्योंकि अगर यह रेलिंग नहीं निकली तो नदी के गुस्ते से इनको कोई नहीं बचा पानी आया नहीं है यह पानी तो पहले कई है तो अभी इसमें नदी में पानी रादवर में भी आ सकता है कि इसका तो कोई ठिकाना नहीं पानी का कभी कितना केसा आ जाए तो रादवर में भी पानी आ सकता है तो रेलिंग को निकालना चाहिए वैसे तो देखते हैं अब को हमारे पूरे गाओं का वियू दिखाएंगे ड्रोन के साथ में और गाओं में कौन-कौन सी चीजे हैं जो की स्पेसल हैं उनके बारे में भी दिखाएंगे जिसे की मंदीर है ग्राम पंचायद है और भी कुछ सारवजिन भवन बगेरा इसी चीजे सारी दिखाएंगे ताक बारिस भी तेज हो रही है तो निकलते हैं वह इस पर वैसे कोई भी नहीं है कि अधर कहा रहा है कि दूस्ट आरा कि यह वाई मक्का की बोनी करने के आ था यह वह निकर के आया और पानी ने मिला लिया कि